नमस्कार, आप देख रहे हैं आईपीएन न्यूज और मैं आपके साथ सुनील चतुर्वेदी। चलते हैं आज की खास खबर की ओर। चाहे लाख दावे किए जाएं, लेकिन गंगा और पांडु नदी को दूषित होने से नहीं बचाया जा पा रहा। गंगा नदी में जहां नालों का पानी सीधे सीधे पेवस्त किया जा रहा है, वहीं पांडु नदी में बिनगवा एसटीपी का अशोधित जल भी मिलाया जा रहा है। सोशल मीडिया पर जब इसके वीडियो रील के माध्यम से वायरल हुए तो उत्तर प्रदेश पॉल्यूशन कोड तो उत्तर प्रदेश पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड यानी कि यूपीपीसीबी ने जांच के बड़े आदेश दिए हैं। यूपीपीसीबी की टीम जब मौके पर पहुंची तो सच्चाई जानकर दंग रह गई। यूपीपीसीबी ने जल निगम, नगर निगम को जानकारी देने के साथ ही एसटीपी का संचालन कर रही कंपनी को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। जाजमऊ परिक्षेत्र में स्थित शीतला बाजार नाले और वाजिदपुर नाले से बिना ट्रीटेड यानी कि बिना शोधित जल सीधे गंगा नदी में निस्तारित हो रहा था। पंकज कुमार ने बिनगवा क्षेत्र में संचालित 210 एमएलडी एसटीपी से अशोधित पानी को पांडु नदी में गिराने का वीडियो शेयर किया तो हड़कंप मच गया, जिसका संज्ञान लेने जब यूपीपीसीबी के क्षेत्रीय अधिकारी अमित मिश्रा टीम के साथ पहुंचे तो मामला बेहद सच्चा निकला। निरीक्षण के दौरान सीवेज गंगा नदी में निस्तारित होता सीधे सीधे पाया गया, जिस पर अमित मिश्रा ने जल निगम को लेटर लिखकर कहा कि यह स्थिति बेहद आपत्तिजनक है। उन्होंने यहां स्थापित सीवेज पंपिंग स्टेशनों का संचालन सुचारू रूप से किए जाने के निर्देश दिए हैं और जवाब भी मांगा है। वहीं जब बिनगवा क्षेत्र में संचालित 210 एमएलडी एसटीपी का निरीक्षण किया तो यहां एसटीपी के निलटेट पर स्थापित मेन पंपिंग स्टेशन में स्थापित 12 पंप में केवल तीन पंप ही चालू पाए गए। तीन पंप ही चालू पाए गए। एसटीपी के आउटलेट से निस्तारित होने वाले शोधित उत्प्रवाह को पांडु नदी में छोड़ने से संबंधित ड्रेन क्षतिग्रस्त पाया। यहां बड़ी मात्रा में गंदगी फैली मिली। इस पर कार्यदायी संस्था के केआरएमपीएल को नोटिस दी गई।